क्या दोस्तूं आपके भी mobil में internet जल्दी खत्म हो जाता हैं दोस्तों कई बरतों अपने mobile को जब भी data को own करते हैं यदि आप उस setting को own कर लोगे तो आप पूरे दिन भी अपने mobile को चला सकते हो और आपके data 90 होगा हो जब भी भी खत्म नहीं होगा तो मैं जानेंगे इसी वीडियो में तो दोस्तों आप इसी वीडियो को सरू से लेके एंड तक देख लेना मैं आपको step by step समझाऊंगा तो दोस्तों आपको भी समझ में आ जाएगा और आप भी अपने मोबाल में उसे सेटिंग को ओन कर लोगे तो unlimited internet चला सकते हूँ तो जानेंगे पूरी वीडियो डिटेल के साथ में तो चलिए वीडियो को सरू करते हैं तो दोस्तों वीडियो को सरू करने से पहले दोस्तों आप इस चल पे नए आए हो तो चल को subscribe करके पास में बलकन घंटी दिखाए देरी उसको भी all पर प्रेस कर देना आप अपने मोबाल में सबसे ले मोबाल की सेटिंग को ओपन का लेना जी हाँ दोस्तों आप अपने मोबाल की सेटिंग से एक आपको सेटिंग बताऊंगा यदि आप उस सेटिंग को ओन कर लोगे तो आप अपने मोबाल में जो भी डेटा एम भी आता है उसको पूरे दिन यूज कर पाऊगी, एक SASểm ने मेरे को कमेंट करके बताय था कि मेरे DJB डेटा आता है और मेरे डेटा को ओन करता हूँ तो only 12 बज़े, 1 बज़े तक चल जाता है, यानी 2 फिर तख की मेरे मोबल में इंटरेट चल पाता है तो मैं अपने mobile में उस setting को on कर लोगे तो guys आप पूरे दिन भी internet चला पाओगे तो guys आप अपने mobile में सबसे बिले mobile की setting को open कर लेना उसका guys आप कहाँ पर दिखा दरा network internet उस पर आपको click कर लेना जैसे उस पर click कर करके आप कहाँ पर निचे interface कर लेना और दोस्तों आप कहाँ पर दिखा दरा data share उस पर आपको click करके यहां से आपको इसको own कर लेना जैसे यहां से own कर लोगे तो अपने mobile में जब भी internet चला ओगे तो guys आप कहाँ पर data share होगा वो own हजाएगा और आपके internet की खपत कम होगी और आप पूरे दिन भी internet चला सकते हूँ जैसे दोस्तों आप कहाँ पर दिखा दरा मैंने इसको own कर लिया तो अपने mobile में internet की खपत कम होगी और मैं पूरे दिन भी internet चला सकता हूँ तो दोस्तों आप भी अपने mobile में internet की बचत करना चाहते ही या आप इंटरनेट पूरे दिन चलाना चाहते ही तो उस सेटिंग को ओन जरूर कर लेना तो चलिए दोस्तों ये वीडियो आपको येस पूल लगी तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना और दोस्तों ये वीडियो कैसे लगी वीडियो के निचे कमेंट करके जरूर बताना और दोस्तों आप इस चैनल पे नए हो तो चैनल को सस्काइबर जरूर कर देना वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत दन्यवाद